हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम class 10 का विज्ञान के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को यहाँ पे देखेंगे, जो आपके बोर्ड के एग्ज़ाम के लिए ये सभी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। फ्रेंड्स, आप सभी को पता है कि आपका बोर्ड का एग्ज़ाम 16 फरवरी से स्टार्ट हो गया है और विज्ञान का जो पेपर है 27 फरवरी 2023 को है। इसमें हम कुछ मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन को देखेंगे जो आपके बोर्ड के एग्ज़ाम के लिए ये सभी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स आपके सामने पहला प्रश्न है कि मानव नेत्र किस भाग पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनाते हैं। तो फ्रेंड्स ये आपके सामने ऑप्शन है, इसमें से जो ऑप्शन आपको सही लगे उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का सही जवाब होगा रेटिना या दृष्टिपटल। फ्रेंड्स आप याद रखिएगा कि मानव नेत्र के द्वारा प्रतिबिंब हमेशा रेटिना पे बनता है, ठीक है। आप याद रख सकते हैं कि कहाँ पे बनता है, मानव नेत्र में जो प्रतिबिंब बनता है रेटिना पे बनता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा रेटिना या दृष्टिपटल बोलते हैं। चलिए फ्रेंड्स अगले प्रश्न को देखते हैं। आपका अगला प्रश्न है, तारों के टिमटिमाने की व्याख्या किस सिद्धांत पर आधारित है। तो फ्रेंड्स देखिए ये प्रश्न पूछता रहता है कि तारों का टिमटिमाना किस सिद्धांत पर आधारित है। तो फ्रेंड्स तारों का जो टिमटिमाना है अपवर्तन के सिद्धांत पर आधारित है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ए, तारों का टिमटिमाना अपवर्तन के सिद्धांत पर आधारित है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है कि नेत्र लेंस की फोकस दूरी अधिक हो जाने से कौन सा दृष्टि दोष होता है। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे पूछा है कि फोकस दूरी किस लेंस में अधिक होता है तो उसमें कौन सा दोष आता है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे कुछ आपको बेसिक कंसेप्ट बता देते हैं जो आपके आने वाले प्रश्नों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट साबित होगा। देखिए फ्रेंड्स आप सभी को पता होता है कि मानव नेत्र में निकट दृष्टि दोष और दूर दृष्टि दोष होता है। देखिए फ्रेंड्स निकट दृष्टि दोष में क्या होता है कि इसमें निकट की वस्तुएं हमें स्पष्ट रूप से दिखाई देती है, लेकिन जब दूर की वस्तु होती है वो हमें स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं देती है। तो निकट दृष्टि दोष में आपको क्या याद रखना है फ्रेंड्स कि इसमें निकट की वस्तु स्पष्ट रूप से दिखाई देती है, निकट की वस्तु क्या होती है दिखाई देती है, लेकिन जब दूर की वस्तु जो होती है हमें दिखाई नहीं देती है। और दूर दृष्टि में क्या हो जाता है फ्रेंड्स, दूर दृष्टि में आपको याद रखना है कि दूर की वस्तु तो हमें स्पष्ट रूप से दिखाई देती है, लेकिन इसमें निकट की वस्तु जो होती है उसमें स्पष्ट रूप से हमें दिखाई नहीं देती है। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे आपको सवाल पूछा है कि फोकस दूरी अधिक हो जाने से कौन सी दृष्टि दोष होता है। तो यहाँ पे आपको हो जाएगा दूर दृष्टि दोष, ठीक है। तो इसमें कौन सा आंसर सही होगा, दूर दृष्टि दोष होगा, ठीक है फ्रेंड्स। इस प्रश्न का सही जवाब होगा दूर दृष्टि दोष। चलिए अगले सवाल को देखते हैं।
आपका अगला सवाल है फ्रेंड्स, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है फ्रेंड्स, ये आपके एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुका है कि नेत्र में किस वस्तु का बना प्रतिबिंब होता है, यानी नेत्र में किसी वस्तु का बना प्रतिबिंब होता है। तो फ्रेंड्स आप सभी को पता होगा नेत्र में किसी वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ पे बनता है, रेटिना पर, ठीक है। ये कहाँ पे बनता है हमेशा, रेटिना पर। और रेटिना पर जो प्रतिबिंब बनता है कैसा बनता है, तो रेटिना पर जो प्रतिबिंब बनता है हमेशा वास्तविक, उल्टा तथा वस्तु से छोटा बनता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा सी। और इसके साथ में फ्रेंड्स आप याद रखिएगा कि मानव नेत्र में कौन सा लेंस यूज करते हैं, तो मानव नेत्र में हमेशा उत्तल लेंस यूज करते हैं, ठीक है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है कि जो नेत्र निकट स्थित वस्तु को स्पष्ट नहीं देख पाता है उस नेत्र में होता है। देखिए फ्रेंड्स, अभी इसके पहले कंसेप्ट बताए थे कि निकट स्थित वस्तु को यदि स्पष्ट नहीं देख पाता है तो उसमें कौन सा दोष हो सकता हो सकता है, तो उसमें होता है दूरदृष्टि दोष। देखिए फ्रेंड्स, अभी बताए हैं आपको कि दूरदृष्टि दोष में क्या होता है कि दूर की वस्तु हमें क्या होता है, दिखाई देता है, लेकिन जो निकट स्थित वस्तु होता है वो हमें स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं देता है। तो इसमें पूछा है कि नेत्र स्थित वस्तु स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं देता है तो इसमें क्या कौन सा दोष हो जाएगा, दूरदृष्टि दोष होता है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है कि श्वेत प्रकाश की किरण जब किसी प्रिज्म से होकर गुजरती है तब जो रंग वर्ण सबसे अधिक विचलित होता है वो होता है। तो फ्रेंड्स सबसे ज़्यादा विचलन किसमें होता है, तो फ्रेंड्स सबसे ज़्यादा जो विचलन होता है बैगनी रंग में होता है। विचलन सबसे अधिक किसमें होता है, बैगनी रंग में। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है कि जरा दूरदृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति का उपचार किस प्रकार के लेंस से किया जाता है। तो फ्रेंड्स आपको बताना है कि जरा दूरदृष्टि से पीड़ित व्यक्ति का उपचार किस प्रकार के लेंस से किया जाता है। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा बाईफोकल लेंस। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है कि एक स्वस्थ मानव नेत्र के लिए निकट तथा दूर बिंदु। देखिए फ्रेंड्स निकट के लिए पूछेगा कि निकट के लिए कितना स्वस्थ मानव है तो उसमें दूरी होना चाहिए, तो उसमें 25 सेंटीमीटर का होता है, ठीक है। निकट के लिए कितना होगा, 25 सेंटीमीटर। लेकिन जब दूर के लिए पूछेगा तो दूर के लिए होता है अनंत। तो इसमें से आप ऑप्शन खोजिए कौन सा है। एक स्वस्थ मानव नेत्र के लिए निकट तथा दूर बिंदु कौन सा होगा, तो 25 सेंटीमीटर निकट होता, अनंत होता है दूर के लिए। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा डी। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है कि जो नेत्र दूर स्थित वस्तु को स्पष्ट नहीं देख पाता है उस नेत्र में होता है। तो फ्रेंड्स आपको बताना है कि दूर की वस्तुएँ यदि हमें दिखाई नहीं देता है तो नेत्र में कौन सा दोष होता है, तो उसमें कौन सा दोष होता है फ्रेंड्स, इसमें आप बता सकते हैं।
कि जब दूर की वस्तु स्पष्ट नहीं दिखाई देता है तो अर्थात हमें निकट की वस्तु स्पष्ट दिखाई देता है, तो उसमें कौन सा दोष हो जाता है? निकट दृष्टि दोष। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा बी। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है कि किस दृष्टि दोष में किसी वस्तु का प्रतिबिंब रेटिना के आगे बनता है। ठीक है फ्रेंड्स, इसमें बताना है कि किस दृष्टि दोष में किसी वस्तु का प्रतिबिंब रेटिना के आगे बनता है, तो ये होता है इसका राइट आंसर निकट दृष्टि दोष। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ए। आपका अगला सवाल देखिए, ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है फ्रेंड्स आपके एग्जाम के लिए कि चंद्रमा पर खड़े अंतरिक्ष यात्री को आकाश प्रतीत होता है। तो फ्रेंड्स जब कोई व्यक्ति चंद्रमा पर खड़े अंतरिक्ष यात्री को आकाश का प्रतिबिंब कैसा दिखाई देता है, तो उसे दिखाई देता है काला। इसको याद रखिएगा। ठीक है, कोई व्यक्ति चंद्रमा पर खड़ा होकर अंतरिक्ष अंतरिक्ष यात्री को आकाश कैसा प्रतीत होगा? काला प्रतीत होगा। तो इस पर इस प्रश्न का सही जवाब होगा काला। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है जो कि ये भी vvi प्रश्न है। ठीक है, श्वेत रंग कितने रंगों का मेल होता है, यानी श्वेत रंग होता है उसमें कितने रंग होते हैं? तो फ्रेंड्स जो श्वेत रंग होता है उसमें सात रंग होते हैं। इस प्रश्न का सही जवाब होगा डी। अगला सवाल आपका है, दृश्य प्रकाश में किस वर्ण का तरंग दैर्ध्य अधिकतम होता है? देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे तरंग दैर्ध्य पूछा है, तो तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक किसका होता है? तो लाल रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होता है। इस प्रश्न का सही जवाब होगा लाल। देखिए फ्रेंड्स जब वर्ण विच चलिए फ्रेंड्स अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है कि इंद्रधनुष का बनना किस परिघटना पर आधारित है? जो इंद्रधनुष बनता है वो किस परिघटना पर आधारित है? तो इसका सही जवाब होगा प्रकाश का वर्ण विक्षेपण। इस प्रश्न का सही जवाब होगा सी, प्रकाश का वर्ण विक्षेपण। ठीक है, चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है कि जो नेत्र निकट स्थित वस्तु को साफ नहीं देख सकता है उस नेत्र में होता है। ठीक है, तो उस नेत्र में कौन सा दोष होता है? तो उसमें होता है दूरदृष्टि दोष। यानी कि दूरदृष्टि दोष में क्या होता है कि दूर की वस्तुएं स्पष्ट दिखाई देती है, लेकिन निकट की वस्तुएं हमें स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं देती है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। देखिए क्या होता है, सामान्य मानव नेत्र को दूर बिंदु होता है। देखिए अभी बताए हैं कि दूर बिंदु पूछेगा तो आपको बताना रहेगा क्या, और निकट बिंदु पूछेगा तो क्या बताएंगे फ्रेंड्स। देखिए निकट बिंदु तो आपका 25 सेंटीमीटर होता है। क्या होता है? 25 सेंटीमीटर। लेकिन दूर के लिए पूछेगा तो क्या बताएंगे? अनंत। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा डी। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है कि मानव नेत्र में उपस्थित लेंस होता है। देखिए फ्रेंड्स अभी आपको बताएं कि जो मानव नेत्र है, होता है उसमें कौन सा लेंस होता है, तो फ्रेंड्स उसमें होता है उत्तल लेंस। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा ए, उत्तल लेंस होता है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं।
आपका अगला सवाल है कि दीर्घ दृष्टि दोष के निवारण के लिए उपयोग किया जाता है। देखिए फ्रेंड्स, जो दीर्घ दृष्टि दोष होता है उसमें कौन सा लेंस उपयोग करते हैं? तो दीर्घ दृष्टि दोष में याद रखिएगा आप उत्तल लेंस प्रयोग करते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा उत्तल लेंस। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे दो कंसेप्ट बताते हैं आपको कि जब दीर्घ दृष्टि दोष का आता है तो उसमें तो उत्तल लेंस होता है, लेकिन जब निकट दृष्टि दोष का आता है कि निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए कौन सा लेंस उपयोग करेंगे तो उसमें होता है निकट के लिए अवतल लेंस। ठीक है, उसको याद रखिएगा आप, अवतल लेंस प्रयोग करते हैं। तो दूर दृष्टि दोष के लिए उत्तल लेंस और निकट दृष्टि दोष के लिए अवतल लेंस प्रयोग करते हैं, जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स प्रश्न है आप सभी के लिए। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है कि प्रिज्म से प्रकाश की कौन सी परिघटना घटती है? तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब होगा वर्ण विक्षेपण होता है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है कि देखिए प्रकाश के किस रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे कम होता है? देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे दो कंसेप्ट आपको साथ में बता देते हैं कि तरंग दैर्ध्य को लेमडा से दिखाते हैं। देखिए बैगनी जो रंग होता है, ठीक है, एक बैगनी रंग होता है, एक लाल रंग होता है। ठीक है, तो लाल रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक, यानी कि लाल रंग का तरंग दैर्ध्य क्या होगा, अधिक होगा, जबकि बैगनी रंग का तरंग दैर्ध्य क्या होता है, कम होता है। तो यहाँ पे प्रश्न पूछा है कि प्रकाश के किस रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे कम होता है, तो तरंग दैर्ध्य किसका कम होता है, बैगनी रंग का। और यदि प्रश्न पूछता है कि किसका तरंग दैर्ध्य अधिक होता है तो वहाँ पे आप बताते हैं लाल रंग का। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है कि आँख व्यवहार करता है, तो फ्रेंड्स आँख में कौन सा लेंस प्रयोग होता है, आँख में तो वो होता है उत्तल लेंस। तो आँख किस तरह व्यवहार करता है, एक उत्तल लेंस की तरह व्यवहार करता है। तो इसका सही जवाब होगा उत्तल लेंस। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है कि निकट दृष्टि दोष दूर करने के लिए किस लेंस का प्रयोग करते हैं? तो फ्रेंड्स अभी बताएं आपको, निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए अवतल लेंस और दूर दृष्टि दोष को दूर करने के लिए उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं। इस प्रश्न का सही जवाब होगा अवतल लेंस, यानी निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए अवतल लेंस प्रयोग करते हैं। चलिए अगला सवाल, आपका अगला सवाल है कि दूरदृष्टि दोष वाली आँखें साफ साफ देख सकती है। तो दूरदृष्टि दोष में क्या होता है फ्रेंड्स कि निकट की वस्तुओं को हम क्या कर सकते हैं, स्पष्ट, सॉरी दोस्तों, निकट की वस्तुओं को हम स्पष्ट रूप से देख नहीं सकते हैं, लेकिन दूरदृष्टि दोष होता है दूर की वस्तुएं हमें स्पष्ट रूप से दिखाई देती है। इसका सही जवाब होगा दूर की वस्तुएं क्या होती है, स्पष्ट दिखाई देती है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है कि एक एंगस्ट्राम का मान होता है, तो फ्रेंड्स आप सीधे याद रखिएगा कि एक एंगस्ट्राम का जो मान होता है दस पे माइनस दस मीटर होता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो कितना होता है, एक एंगस्ट्राम का मान दस पे माइनस दस घात होता है, ठीक है, मीटर में। तो यहाँ पे देखिए दस दस ना लिख के ऐसे लिखा है, दस पे माइनस दस है। ठीक है फ्रेंड्स, दस पे माइनस दस घात होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए होगा।
आपका अगला सवाल है कि तारे के टिमटिमाते प्रतीत होने का कारण है। तो फ्रेंड्स आप इसका जवाब कमेंट बॉक्स में लिखें कि इसका सही जवाब क्या होगा, इसलिए कि इस प्रश्न को हम ऊपर अभी आपको बता चुके हैं कि तारे का टिमटिमाना कौन सी परिघटना या कौन से सिद्धांत पर आधारित है। इसका सही जवाब आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। तो फ्रेंड्स इसी प्रकार के वीडियो को प्राप्त करने के लिए यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में ये भी लिख के बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, और यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक।